नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम gyaneshwar है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। देखिए, आज तारीख है 12 अप्रैल 2024। बिहार में चुनावी शोर है, देश भर में चुनाव हो रहे हैं, लेकिन आज चुनाव के लिहाज से बिहार में बड़ा दिन है, बिग डे है। क्यों भाई? तो देखिए, आज nitish kumar चुनावी यात्रा पर निकल रहे हैं। देखिए, अब तक nitish kumar वहीं गए हैं जहां प्रधानमंत्री narendra modi आए थे, चाहे जमुई जाना हो चाहे नवादा जाना हो। लेकिन आज nitish kumar का निकलना और nitish kumar एक विशेष बस पर सवार होकर निकल रहे हैं। सबसे पहले नवादा ही जाएंगे और नवादा में देखिए बस पर जो स्लोगन लिखा गया है वह है रोजगार मतलब nitish kumar. तो देखिए, रोजगार मतलब nitish kumar, इसका सीधा अर्थ ये कि वे tejashwi yadav को चुनौती दे रहे हैं। tejashwi yadav को यह बता रहे हैं कि नौकरी तुमने नहीं दी है, नौकरी हमने दी है। तो बस से क्यों निकल रहे हैं? बस से निकलने की वजह यह है कि वे अधिक लोगों से संपर्क कर सकेंगे, अधिक लोगों के बीच अपने को दिखा पाएंगे। लेकिन नवादा ही क्यों, यह बड़ा सवाल है। और आज देखिए, नवादा ही जाएंगे samrat choudhary भी, बिहार भाजपा के अध्यक्ष और डिप्टी सीएम। आज नवादा ही जाएंगे tejashwi yadav. खबर तो lalu yadav को लेकर भी है। तो ये सारे के सारे आज नवादा ही क्यों जा रहे हैं? पहले चरण का चुनाव नवादा में संपन्न होना है। पहले चरण में ही नवादा में चुनाव है। 17 अप्रैल को चुनाव प्रचार की समाप्ति होगी, 19 अप्रैल को चुनाव है। और देखिए, उधर पूर्णिया में pappu yadav के पीछे पुलिस लग गई है। क्या पुलिस प्रशासन यह चाहता है कि pappu yadav प्रचार ही न कर पाएं? तो पूर्णिया की लड़ाई दिलचस्प होती जा रही है। तो खैर, हम पहले बात करेंगे कि नवादा ही क्यों जा रहे हैं आज सभी के सभी, nitish kumar भी, samrat choudhary भी, tejashwi yadav भी और शायद lalu yadav भी। तो देखिए, नवादा में लड़ाई जो है वह बीजेपी के विवेक ठाकुर और आरजेडी के श्रवण कुशवाहा के बीच है, लेकिन लड़ाई दोनों ओर से फंसी हुई है। विवेक ठाकुर, बीजेपी के विवेक ठाकुर का वोट खराब कर रहे हैं भोजपुरी फिल्मों के सिंगर, भोजपुरी गायक गुंजन सिंह, और उधर आरजेडी के वोट बैंक में यादव मतों की सेंधमारी कर रहे हैं राजबल्लभ यादव के भाई बागी उम्मीदवार विनोद यादव। विनोद यादव किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है, न lalu yadav की बात सुनने को तैयार है और न tejashwi yadav की बात सुनने को तैयार है। आप ये भी कह सकते हैं कि राजबल्लभ यादव ही तैयार नहीं है, लेकिन nitish kumar को क्यों आज लंबी यात्रा, दिन भर की यात्रा नवादा में तय करनी पड़ रही है। samrat choudhary के बारे में खबर है कि मेसकौर पहुंचेंगे, इसके बाद वे कई गांवों में जाएंगे। तो देखिए, असल परेशानी यह उठ खड़ी हुई है कि नवादा में आरजेडी और बीजेपी के तगड़े मुकाबले में वोटों की ऐसी डकैती हो रही है कि दोनों पक्षों के होश उड़े हुए हैं। nitish kumar बिहार में लवकुश राजनीति के जनक माने जाते हैं और इसी राजनीति को साधकर वे बिहार के मुख्यमंत्री बने। लेकिन 2024 के चुनाव में और नवादा में कुर्मी कोइरी मत में बहुत बड़े स्तर पर डकैती दिखाई पड़ रही है। और यह क्यों हुआ है? देखिए, एक बात तो यह है कि आरजेडी ने श्रवण कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया है और कुशवाहा जाति के मतदाता इस बात के लिए जाने जाते हैं कि वे अपनी ही जाति के उम्मीदवार को वोट देते हैं। तो कुशवाहा नवादा में श्रवण कुशवाहा को वोट देते दिख रहे हैं। यह खतरे की घंटी है जेडीयू के लिए, यह खतरे की घंटी है बीजेपी के लिए। samrat choudhary जिनका इतना तेज उभार कुशवाहा जाति के बड़े नेता के रूप में हुआ है, वे बिहार के भविष्य के मुख्यमंत्री माने जा रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा भी एनडीए में ही हैं, तो फिर कुशवाहा मतों में सेंधमारी डकैती कैसे हो रही है? और सिर्फ कुशवाहा मतों में ही नहीं, नवादा में जो भी गए हैं, जिन्हें भी नवादा की समझ है, जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, पॉलिटिकल पंडित हैं और जो नवादा होकर आए हैं, वे साफ-साफ कह रहे हैं नवादा में कुर्मी कोइरी मतों में डकैती आरजेडी ने डाल दी है और श्रवण कुशवाहा को कुशवाहा होने का फायदा मिल रहा है। फिर दूसरी बात, वो चेहरा, कौन चेहरा? अशोक महतो। अशोक महतो का नाम तो आपने सुन ही रखा होगा।
कभी अंडरवर्ल्ड की दुनिया में, नवादा के गैंगवार में अखिलेश सरदार बनाम अशोक महतो, तो अशोक महतो की पॉलिटिकल पारी की शुरुआत हुई आरजेडी से। अशोक महतो नवादा लोकसभा का टिकट मांगने पहुंचे थे lalu yadav के पास, लेकिन lalu yadav ने नवादा का टिकट नहीं दिया, मुंगेर लड़ने को कहा। सजा याफ्ता अशोक महतो स्वयं चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं, तब शादी की सलाह दी गई। खरमास में शादी हुई कुमारी अनीता के साथ और कुमारी अनीता मुंगेर में ललन सिंह के खिलाफ आरजेडी की प्रत्याशी बन गई। मुंगेर में अशोक महतो का कितना प्रभाव यह बाद में देखा जाएगा, लेकिन नवादा में, मैं फिर से कह रहा हूं, नवादा में कुर्मी कोइरी मतों में साफ तौर पर सेंधमारी अशोक महतो ने करा दी है। और इसकी खबर जेडीयू के नेतृत्व को, बीजेपी के नेतृत्व को है और होश उड़े हुए हैं। आज nitish kumar वारसलीगंज के इलाके में ही जा रहे हैं, जहां भूमिहार और कुर्मी मतदाता हैं। वे इस बात को सुनिश्चित करना चाहेंगे कि उनके चेहरे पर कुर्मी कोइरी मतों का बंटवारा न हो। ठीक इसी प्रकार samrat choudhary देर रात तक गांव का परिभ्रमण करेंगे, कुशवाहा मतों के बंटवारे को रोकने की कोशिश करेंगे। देखिए नवादा में लड़ाई किस कदर फंसी है यह इससे समझिए। नवादा में प्रधानमंत्री narendra modi की सभा हो चुकी है, लेकिन सभा के बाद वहां लड़ाई एक तरफा है यह नहीं कह सकते। नवादा के वरिष्ठ पत्रकार हैं दैनिक जागरण के पूर्व ब्यूरो प्रभारी रमेश कुमार। हमने कल उनसे रात में बात की थी। मैंने पूछा कि प्रधानमंत्री की सभा के बाद क्या परिवर्तन दिखा। रमेश कुमार का कहना था कि देखिए, प्रधानमंत्री की सभा में वे ही लोग गए थे जो बीजेपी वाले थे, तो प्रधानमंत्री की सभा होती न होती वह मत बीजेपी को ही प्राप्त होता, लेकिन प्रधानमंत्री की सभा से कोई बहुत अधिक मत जुड़ गया है ऐसी बात नहीं है। तो इस बात को पढ़ने की कोशिश बीजेपी के प्रत्याशी विवेक ठाकुर ने भी की है। देखिए, कहा जा रहा है कि आगे शायद 15 अप्रैल को योगी आदित्यनाथ का कार्यक्रम भी लगाया जा रहा है, रामनवमी की तैयारी हो रही है।
क्योंकि 17 अप्रैल को रामनवमी है। रामनवमी का ध्वज पताका और फिर हिंदू मतों का ध्रुवीकरण, यह बड़ी कोशिश होगी, क्योंकि नवादा में लड़ाई फंसी हुई है। बीजेपी की उम्मीद के किरण आरजेडी के बागी उम्मीदवार विनोद यादव हैं। और देखिए, मैं बार बार कह रहा था कि Tejashwi Yadav क्यों नहीं जा रहे हैं नवादा, तो आज Tejashwi Yadav नवादा जा रहे हैं, लेकिन समस्या का समाधान नहीं निकला है। उनके उम्मीदवार श्रवण कुशवाहा बहुत अच्छे से चुनाव लड़ रहे हैं, कड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं, लेकिन विनोद यादव, राजबल्लभ यादव के भाई, मानने को तैयार नहीं है। और विनोद यादव को कौन सा मत मिलेगा? राजबल्लभ यादव कौन है? राजबल्लभ यादव नवादा में आरजेडी के सबसे मजबूत खंभे हैं और उनका कारोबार भी है, स्वयं जेल में है, लेकिन जेल में होने के बाद भी उनका वर्चस्व कहां कम है। तो विनोद यादव को राजबल्लभ यादव की सहमति से प्रत्याशी बनाया गया और वहां प्रचार किया जा रहा है कि lalu yadav का आशीर्वाद प्राप्त है, Tejashwi Yadav का नाम नहीं लिया जाता है। इसलिए देखिए, नवादा में चर्चा यह है कि आज Tejashwi Yadav के साथ lalu yadav भी आएंगे। लेकिन मैं जब इस कार्यक्रम को रिकॉर्ड कर रहा था सुबह सुबह, तो हमने आरजेडी में बातचीत की थी, वहां से lalu yadav के जाने की खबर नहीं मिली है, Tejashwi Yadav के जाने की खबर मिली है, लेकिन इस बात की गारंटी नहीं मिली है कि Tejashwi Yadav की सभा में राजबल्लभ यादव की पत्नी, आरजेडी की विधायक, नवादा की विधायक विभा देवी मौजूद होंगी, रजौली के विधायक, आरजेडी के विधायक प्रकाश वीर मौजूद होंगे। देखिए, कामरान तो रहेंगे, अकेले ऐसे विधायक हैं आरजेडी के नवादा में कामरान, जो Tejashwi Yadav और lalu yadav के फैसले के साथ हैं। तो Tejashwi Yadav के लिए भी आज अग्नि परीक्षा है। यदि nitish kumar और Samrat Choudhary कुर्मी-कोइरी मतों की डकैती रोकने को जा रहे हैं, तो Tejashwi Yadav इस बात के लिए जा रहे हैं, देखना होगा कि कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं, कि यादव मत जो लूटे जा रहे हैं, जो लुट रहा है राजबल्लभ यादव के कारण, वह कैसे रोक पाए। यदि यादव मतों का बिखराव नहीं रुका, नहीं थमा, तो बीजेपी की राह आसान हो जाएगी। और यदि Tejashwi Yadav ने यादव मतों का बिखराव रोक दिया, राजबल्लभ यादव को अलग थलग कर दिया, यादवों को यह समझा दिया कि मैं ही हूं तो फिर बीजेपी की राह मुश्किल होगी। लेकिन यह भी बड़ी बात है कि खुली बगावत करने वाले राजबल्लभ यादव की पत्नी विभा देवी और रजौली के विधायक प्रकाश वीर पर कोई कार्रवाई कर पाएंगे क्या Tejashwi Yadav? नहीं कर पाएंगे तो उनकी बेबसी दिखेगी, उनकी लाचारी दिखेगी। Tejashwi Yadav और lalu yadav को pappu yadav को टिकट ना मिले इसके लिए अड़ते हुए देखा गया, लेकिन पार्टी के ही दो विधायक, पार्टी के ही अधिकृत प्रत्याशी जो मुकाबले में बहुत करीब तक पहुंचा हुआ है, उसके खिलाफ बगावत किए हुए हैं, उनका क्या होगा? तो आज नवादा पर ध्यान रखना होगा। नवादा आज सत्ता की लड़ाई, 2024 की लड़ाई, जीत की लड़ाई का बड़ा केंद्र बनने जा रहा है। Nitish Kumar पहली बार निकल रहे हैं, बाद में गया भी जाएंगे आगे आने वाले दिनों में कार्यक्रम में, औरंगाबाद भी जाएंगे। औरंगाबाद में भी देखिए बीजेपी ज्यादा कंफर्टेबल पोजीशन में दिखाई पड़ रही है, सुशील कुमार सिंह बीजेपी के प्रत्याशी। लेकिन यह सच है कि औरंगाबाद में भी कुशवाहा मतदाता आरजेडी की ओर जाते दिख रहे हैं। तो यह चुनौती Nitish Kumar के लिए, यह चुनौती Samrat Choudhary के लिए, यह चुनौती उपेंद्र कुशवाहा के लिए। अब आगे सुबह की चाय में हम बात करते हैं पूर्णिया की। पूर्णिया बिहार की सबसे हॉट सीट, जहां pappu yadav निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर मैदान में है और पूर्णिया की लड़ाई अब pappu yadav बनाम अन्य की है। pappu yadav बनाम संतोष कुशवाहा बनाम बीमा भारती की है। तो देखिए pappu yadav को रोकने की कोशिश कैसे कैसे हो रही है। कल शाम को pappu yadav के पूर्णिया स्थित कार्यालय पर पुलिस पहुंच गई, कहा कि प्रचार गाड़ी को जब्त करेंगे। गाड़ी वहां खड़ी थी, लाइसेंस की बात निकली। pappu yadav भी अड़ गए, pappu yadav भी भिड़ गए। आप मेरी प्रचार गाड़ी को रोकेंगे? यह गाड़ी सड़क पर चल रही थी क्या? क्या प्रचार गाड़ी को सजाना, यदि सड़क पर गाड़ी चल रही होती तो आप कहते कि हां हमने परमिट नहीं ली, हमने लाइसेंस प्राप्त नहीं किया। pappu yadav ने कहा ऐसा मत कीजिए। गाड़ी जब्त हो गई, लेकिन pappu yadav को जितना तंग परेशान किया जा रहा है, पूर्णिया के चुनाव को समझने वाले लोग कह रहे हैं कि उतना ही pappu yadav को लाभ पहुंच रहा है।
उतना ही pappu yadav को चुनाव आसान बना रहा है। तो पूर्णिया में pappu yadav को घेरने की चौतरफा कोशिश। अब वहां प्रधानमंत्री भी आ रहे हैं narendra modi, 16 को चुनावी सभा होगी और pappu yadav ने भी कहा है कि 26 अप्रैल को चुनाव हो जाने दीजिए, फिर सबका हिसाब करेंगे। तो पूर्णिया पर नजर, लेकिन इससे बड़ी नजर नवादा पर रखनी होगी। आज देखिए, विकासशील इंसान पार्टी, मुकेश सहनी की पार्टी अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। वैसे गुलाब यादव आधिकारिक तौर पर उम्मीदवार घोषित किए हुए बगैर झंझारपुर में चुनाव प्रचार में लग गए हैं। कल उन्होंने रोड शो किया, लेकिन आज मुकेश सहनी नामों का ऐलान करेंगे गोपालगंज और झंझारपुर के लिए। पूर्वी चंपारण मोतिहारी लोकसभा क्षेत्र के उम्मीदवार की घोषणा में अभी एक दो दिनों का वक्त लग सकता है। तो आगे क्या होगा यह भी आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखा है तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।